प्यारे साथियों नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से वेव क्लास के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो बच्चे आज के सेशन में हम लोग एक महत्वपूर्ण डेरिवेशन करने वाले हैं जो कि पेपर में इस बार यानी कि 25 का सेशन में ये पूछने की संभावना सबसे ज़्यादा है। ऑप्टिक्स से अगर कोई क्वेश्चन लॉन्ग निकलेगा इस बार तो सबसे ज़्यादा संभावित प्रश्न है पतले प्रिज्म, प्रिज्म से, प्रिज्म के पदार्थ के लिए अपवर्तनांक का सूत्र। कहने का मतलब म्यू बराबर जो ये फार्मूला होता है sine A plus delta M बटा टू, एक सेकेंड प्यारे बच्चे एक सेकेंड, ए प्लस डेल्टा एम बटा होगा यहाँ पर टू बटा साइन ए बाई टू, यहाँ पर भी बटा है। तो ये प्रूफ करने के लिए, इस सूत्र को प्रूफ करने के लिए इस बार पेपर में देने का संभावना ज़्यादा है। ठीक है, थोड़ा वीडियो लंबा होगा क्योंकि डेरिवेशन है और डेरिवेशन अगर हम आपको हवा में ऐसे लिख करके और तब समझाएं तो संभव नहीं है, अच्छा से आपको समझ में नहीं आएगा। तो मैं स्टेप बाय स्टेप फिगर भी बनाऊंगा और स्टेप बाय स्टेप इसको कैलकुलेट करके भी आपको दिखाऊंगा। तो प्यारे बच्चे आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग। टॉपिक यहाँ पर मैंने ऑलरेडी डाल रखा है, प्रिज्म के पदार्थ के लिए अपवर्तनांक का व्यंजक। व्यंजक क्या होता है मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ये फाइनल हमें सॉल्व करना है और ये वाला फार्मूला को प्रूफ करके आपको दिखाना है। ओके, आइए मैं आपको दिखा रहा हूँ। उससे पहले एक हम फिगर बनाते हैं, फिगर ही इंपॉर्टेंट होता है बच्चे। तो ये रहा हमारा फिगर, ठीक है, ये रहा हमारा फिगर। चलो बच्चे ठीक है, अब क्या करना है बाबू, एक सेकेंड, बढ़िया से फिगर बना लेते हैं क्योंकि फिगर से ही आपको समझ में आएंगे। ये हमारा एक प्रिज्म ले लिए। अब प्रिज्म से मैं ये एक किरण गुजार रहा हूँ बच्चे। ये क्या हो गया सर, एक मैंने यहाँ से प्रिज्म ले लिया और प्रिज्म से मैं यहाँ पे एक आपतित किरण गुजारा। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा, जब आप आपतित किरण गुजारेंगे ना तो इस पर हमें एक परपेंडिकुलर लंब भी डालना पड़ेगा। ये मैं यहाँ पर, ओ भाई साहब ये क्या हो रहा है, एक ही बार में आ रहा है बच्चे। चलो कोई बात नहीं है, मैं इसी को सेट कर रहा हूँ। यहाँ पर इस पे मैं क्या करा, परपेंडिकुलर लंब डाला इस पे, ध्यान से देखना है आप लोगों को। ओके आ जाओ बच्चे, ये हमारा 90 डिग्री पे, इस बात को ध्यान देना आप लोग, ठीक है। ये हमारा कितना डिग्री पे, 90 डिग्री पे है। ओके, अब ध्यान से देखना, जब प्रकाश क्या है ना, हमको लग रहा है ना कि फिगर खुद से बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर बन जाएगा क्या। हाँ देखो बच्चे क्या है ना कि फिगर अच्छा से बन नहीं पा रहा है। ओके चलो बैक आते हैं।
ठीक है, ओके। यहाँ से एक मैंने यहाँ पे दूसरा परपेंडिकुलर डाल दिया। हाँ ठीक है, आ जाइए ध्यान से देखिए, सारी चीज़ समझाऊंगा, आप टेंशन ना लेना, ठीक है, कि सर क्या लिखे आप, हम समझे नहीं। अरे भाई हटो नहीं यार तुम, चलो बाबू चलिए अब इससे ज़्यादा फिगर का हम लोग काम नहीं करेंगे। ये हमारा एन हो जाएगा, ये हमारा एन डैश हो जाएगा, ये हमारा त्रिभुज हो गया ए बी सी। आओ बाबू अब इसको समझाते हैं, ध्यान से देखिएगा। ये हमारा आपतित किरण है और ये हमारा ये लंब है, परपेंडिकुलर। ये क्या डाला मैंने, लंब डाला। तो हम लोग जानते हैं जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो अपने पथ से विचलित हो जाता है। इसे जाना चाहिए था ऐसे, इसे जाना चाहिए था बाबू ऐसे, ठीक है, लेकिन वैसे ना जा करके ये मुड़ गया, ठीक है। अब क्या ये हमारा कांच का बना होता है प्रिज्म। अब कांच से हम लोग हवा में जब प्रवेश करेंगे तो फिर से हमारा रास्ता भटक जाएगा, क्योंकि अपवर्तन का रूल ही कहता है जब पदार्थ, प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाते हैं तो अपने पथ से विचलित हो जाती है। तो अब ये इधर सीधा जाना चाहिए था, बट ये कहाँ की ओर चला जाएगा, नीचे की ओर चला जाएगा। ओके, अब इसको थोड़ा सा अगर हम ऊपर ऐसे करके खींच ले इसको बाबू, ठीक है, तो ये जो एंगल बन रहा है ना, इसी को हम लोग कहते हैं विचलन कोण, और इसे डेल्टा द्वारा सूचित किया जाता है बाबू। किस अक्षर द्वारा, डेल्टा द्वारा। यहाँ तक फिगर में हमें नहीं लग रहा है कि आप लोग को कोई प्रॉब्लम होगा। अब हम लोग ये वाला एंगल हमारा आई है और ये वाला एंगल हमारा आर है, लेकिन यहाँ पे इसको कर दीजिए I one, यहाँ पे इसको कर दीजिए आर वन। यहाँ पर जो ये एंगल आपको दिख रहा है बाबू, ये एंगल आपका हो जाएगा आई टू, और ये वाला जो एंगल आपको दिख रहा है बाबू, ये हो जाएगा are to. Clear? हाँ, अब थोड़ा सा नामाकरण कर लेते हैं, नामाकरण थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, और रेड वाला कलर आपको दिखेगा या ब्लू वाला, रेड ही ठीक रहेगा। तो इसको आप कर दो बाबू रे पी, इसको कर दो बाबू रे क्यू, इसको कर दो आर, इसको कर दो एस, और इसको कुछ और कर दो आर एस टी कर दो। इसको क्या कर दो, इसको टी कर दो। बस मान लिए, कुछ भी मान सकते हैं हम लोग, ऐसा नहीं है कि हमने जो माना आपको वही मानना, नहीं, कैलकुलेशन हम अपना हिसाब से करेंगे, तुम अपना हिसाब से करना, बट आप लोग स्टेप देखो बाबू, कुछ भी मान सकते हैं हम लोग। ओके, आइए अब सॉल्व करते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, ये वाला त्रिभुज आपको दिख रहा होगा बच्चे, टी क्यू आर, ध्यान से देखना बाबू, ठीक है, क-, काफी इंपॉर्टेंट है पेपर की दृष्टि से। त्रिभुज हम लोग पकड़ेंगे, एंगल, ये त्रिभुज देख लीजिएगा, ये वाला की बात कर रहा हूं मैं, टी क्यू आर या T R Q, T आर क्यू में। अब ये वाला त्रिभुज में थोड़ा सा ध्यान से देखना, हम लोग को सर पर आए हैं या आप लोग पढ़े होंगे छोटे क्लास में, ज्योमेट्री का एक प्रॉपर्टीज है बच्चे कि अगर ये कोई हमारा त्रिभुज है, ये कोई हमारा त्रिभुज है और ये वाला एंगल अगर मान के चलो अल्फा है, ये वाला एंगल अगर मान के चलो बीटा है और ये वाला एंगल मान के चलो कि गामा है, तो हम लोग का प्रॉपर्टीज कहता है त्रिभुज का कि अंतः कोणों का योग बाह्यतम कोण के बराबर होता है। कहने का मतलब अल्फा प्लस बीटा जो है <coughs> वो किसके बराबर होता है, तो वो सर हमारा गामा के बराबर होता है। ध्यान से समझिएगा, अंतः कोणों का योग बाह्यतम कोण के बराबर होता है। क्लियर? उसी प्रकार से आप सही से देखना बच्चे, ये वाला एंगल हमारा देखना है आप लोगों को और ये वाला एंगल हमारा देखना है, ठीक है। अब देखो ये वाला अंदर वाला एंगल हो गया और ये बाहर वाला एंगल हो गया। तो अभी अभी हमने बताया कि अंतः कोणों का योग बाह्यतम के बराबर होता है, तो ये वाला एंगल को हम लोग क्या मानेंगे, टी क्यू आर। ये वाला एंगल की बात कर रहा हूं मैं, टी क्यू आर, ठीक है, angle T Q R plus, अब ये वाला एंगल की मैं बात कर रहा हूं T R Q, okay, T angle T R Q बराबर, अगर ये मैं दोनों को ऐड करूंगा ना तो ये डेल्टा के बराबर हो जाएगा साथियों, किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा के बराबर हो जाएगा, ठीक है। यानी कि हम कह सकते हैं delta is equal to angle T Q R plus angle T R Q. अब आप लोग को थोड़ा ध्यान से देखना है, नहीं तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। ओके, अब बाबू बोर्ड पर देखना, ये वाला एंगल जो मैं निकाल रहा हूं और ये वाला जो एंगल निकाल रहा हूं, ये बहुत कम बच्चों को समझ में आता है। अगर आप सीरियस हो तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। अभी देखो बाबू, हम लोग एक रेखा का भी प्रॉपर्टी जानते हैं कि अगर ये कोई दो रेखा ऐसे स्पार्क कर रहा है तो ये वाला अगर हमारा 90 डिग्री पे एंगल बना रहा है तो ये वाला भी हमारा कितना डिग्री होगा, 90 डिग्री होगा। ओके, अब थोड़ा सपोज डैट देखो बाबू, अगर मैं मान के चलो कि यहाँ से इसको काट दिया, यहाँ से इसको काट दिया, तो ये हमारा 90 है और ये वाला एंगल हमको पता चल गया, ये वाला एंगल हमारा 70 है, ठीक है। ध्यान से देखना, ये वाला एंगल हमारा 90 है और ये वाला एंगल मेरे को जो दे रखा है ये 70 है। तो हम आपसे पूछेंगे बाबू ये वाला एंगल क्या होगा, तो आप लोग इजीली बता दोगे कि ये जब हमारा 70 है तो ये हमारा 20 हो जाएगा। अब आप लोग देख रहे होगे सर 20 कैसे होगा, तो ये अगर हमारा 90 है बाबू तो ये भी हमारा 90 होगा, यानी कि 100% ये 70 है तो ये 20 होगा। कहने का मतलब 90 में से हम लोग 70 को क्या कर लेते हैं, घटा लेते हैं। अब वहां पर देखो ध्यान से बाबू, यहाँ पर देखो ये वाला एंगल आप देख रहे हैं, ये वाला एंगल हमारा क्या है, I one, तो ये टोटल भी एंगल हमारा क्या हो जाएगा, I one.
बाबू बोर्ड पर देखना, ये समझ में आ गया, सारा लॉजिक समझ में आ जाएगा बच्चे। ओके, ये देखो ध्यान से, ये वाला एंगल अगर हमारा I one है तो ये वाला टोटल एंगल हमारा क्या हो जाएगा, आई टू हो जाएगा, सॉरी I one हो जाएगा, क्योंकि आमने सामने का एंगल हमारा बराबर होता है। तो ये वाला I one, तो ये वाला भी total I one, but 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 मेरे को ये नहीं चाहिए टोटल, मेरे को चाहिए केवल ये वाला चाहिए, ये वाला। तो बाबू देखो ध्यान से कैसे निकलेगा वो वाला मेरा भाई, अरे चलो ये रहा, ये वाला एंगल कैसे निकलेगा सर, तो देखो ध्यान से, ये टोटल I one, तो ये टोटल I one ही होगा। I one में से यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, ये हो जाएगा बाबू I one में से किसको घटा लेना है, आर वन को घटा लेना, ओके। अब उसी प्रकार से यहाँ पर सही से देखना बाबू, ये वाला अगर हमारा आई टू है तो ये वाला टोटल हमारा आई टू हो जाएगा, बट मेरे को ना ये चाहिए ना ये चाहिए, हमको चाहिए प्यारे बच्चे ये वाला एंगल, ये वन है साथियों, ये वाला एंगल चाहिए। तो ये वाला एंगल को मैं यहाँ लिख देता हूँ I one sorry I two minus I sorry R two, ठीक है। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो डेल्टा बराबर हो जाएगा साथियों, क्या हो जाएगा इसके जगह, I one minus I two, I one minus sorry R two plus, क्या क्या मैं बोल रहा हूँ सर, आर वन प्लस ये वाला एंगल हमारा कितना निकला बाबू, तो ये वाला एंगल निकला हमारा I two minus R two, okay. अब थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे हम लोग यहाँ नीचे, न्यूनतम विचलन की स्थिति में, न्यूनतम, न्यूनतम विचलन की स्थिति में, ठीक है, स्टेप देखना बाबू, बड़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। न्यूनतम विचलन की स्थिति में क्या है ना कि I one लगभग लगभग आई टू के बराबर हो जाएगा और आर वन लगभग लगभग are to के बराबर हो जाएगा। कहने का मतलब ये एंगल सब सेम हो जाएगा आपस में। तो देखो बच्चे, डेल्टा न्यूनतम विचलन है तो यहाँ पर एम शो कर देंगे और I one के जगह भी हम लोग आई लिख देते हैं, ठीक है, आर वन के जगह भी हम लोग are show कर देते हैं, आई टू के जगह भी हम लोग आई शो कर देते हैं और are to के जगह भी हम लोग are show कर देते हैं। तो अब आप लोग देखना बच्चे, डेल्टा एम बराबर जो है आई आई टू आई हो जाएगा और आर are to are हो जाएगा। तो ये जो आया प्यारा बाबू, इसको हम लोग समीकरण नंबर कितना कर लेते हैं, फर्स्ट कर लेते हैं इसको, ठीक है, समीकरण नंबर फर्स्ट कर लेते हैं। अब आइएगा ध्यान से स्टेप नंबर टू। अब बट स्टेप नंबर टू तो हम करेंगे, लेकिन काम पड़ेगा हमें त्रिभुज का, जो कि इधर है ही नहीं, वो जो फिगर बनाए उसका। तो आइए मैं यहाँ पर आपको इस फिगर के माध्यम से समझाना चाहता हूँ। देखो बाबू ध्यान से, ये चतुर्भुज को देखना, ठीक है, ये चतुर्भुज देखना, मैं लाइन कर रहा हूँ इस पे, ठीक है बाबू ध्यान से देखना, ये वाला प्यारा बाबू ध्यान से देखना, ये वाला चतुर्भुज का बात कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसका नाम क्या है sir? A Q S R, ठीक है। चलो पहले इसको हटा दो, ए क्यू एस आर। तो यहां लिख देंगे चतुर्भुज ए क्यू एस आर में हम लोग जानते हैं चतुर्भुज का चारों कोनों का योग 360 डिग्री होता है। कितना डिग्री होता है? 360 डिग्री होता है। तो आइए ध्यान से देखते हैं, इसे हम लोग ए मान लेते हैं, इसे हम लोग एस मान लेते हैं क्योंकि ये दोनों में कोई लफड़ा है नहीं। इसे हम लोग क्यू मान लेते हैं, इसे आर मान लेते हैं। चलो बाबू आ जाओ, आगे आते हैं। Angle A plus angle Q plus angle S plus angle R equal to 360 degree. Okay, अब आ जाओ बच्चे, एंगल ए तो हमको पता नहीं है सर कितना होगा, कोई बात नहीं है बाबू। आइए ये वाला देखो ध्यान से, कोई भी ये सतह है ऐसे और इस पर ये लंब डाला हुआ है, ये जो है ना इस पर लंब डाला हुआ है, तो प्यारा बाबू ये जो होगा ना एंगल वो हमारा 90 डिग्री हो जाएगा। कितना डिग्री हो जाएगा? 90 डिग्री हो जाएगा। सतह पे परपेंडिकुलर है तो हमारा Q और R 90 90 हो जाएगा, ठीक है, Q 90 हो जाएगा और यहाँ पर S भी नहीं पता है अपन के बाबू, और R भी हमारा 90 हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया 360। आ जाओ बच्चे, तो यहाँ पर हम कह देंगे कि A plus S बराबर नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, यानी कि 360 माइनस एक सौ अस्सी, तो बाबू ये हो जाएगा हमारा angle A plus angle S बराबर कुल मिला के 180। और ये जो आया ना भाई, इसे मान लो आप समीकरण नंबर कितना, सेकेंड मान लो बच्चे, क्या मान लो, सेकेंड मान लो। अब आ जाओ ध्यान से देखो, मैंने ये चतुर्भुज का काम कर लिया। अब मैं क्या करूंगा बाबू, अब मैं ये त्रिभुज का काम करने वाला हूँ। ये त्रिभुज का ध्यान से देखिएगा, ये त्रिभुज का काम करने वाला हूँ। ये त्रिभुज का नाम पहले आप लोग देख लीजिए, इस त्रिभुज का नाम क्या हो जाएगा, आर एस क्यू या क्यू आर एस, कुछ भी कहो, ठीक है। आ जाओ सर, क्यू आर एस कह देते हैं इसको। आ जाइए, त्रिभुज क्यू आर एस में, ओके। अब देखो बच्चे ध्यान से, ये त्रिभुज को देखोगे ना तो ये हमारा एंगल आर वन है, ये हमारा एंगल are to है और ये हमारा एस है, ठीक है। तो हम इसको कह देंगे R one plus R two plus S बराबर 180 डिग्री, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो एक कोण हमारा आर वन, एक कोण हमारा are to और एक कोण हमारा एस, तो त्रिभुज का तीनों कोण जोड़ेगा तो 180 डिग्री आएगा। ओके, अब आगे देखिए बाबू, आप जानते हैं कि आर वन are to बराबर होगा, न्यूनतम विचलन की स्थिति है, तो आर प्लस आर बराबर, sorry plus plus S is equal to एक सौ अस्सी, तो आर आर हो जाएगा बाबू two R plus S, angle S कर दो बाबू, बराबर 180। ठीक है, ये हो गया हमारा समीकरण नंबर थर्ड, समीकरण नंबर थर्ड। ओके, अब आते हैं आगे देखते हैं, ये वाला समीकरण को देखो और ये वाला समीकरण को देखो, मैं ये दोनों को सॉल्व कर रहा हूं, आप लोग ध्यान से देखना। ठीक है, ये कलर मेरे को ज्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। इक्वेशन क्या नाम है इसका, दो एवं इक्वेशन तीन से, ठीक है, इक्वेशन दो एवं तीन से, तो दो हमारा क्या कह रहा है बाबू, angle A plus angle S बराबर 180। ठीक है, और ये क्या कर रहा है हमारा angle two R plus S बराबर 180। अब यहां से मेरे को कुछ निकल जाएगा बाबू, इसको माइनस कर लो, माइनस कर लो, माइनस कर लो, ये से ये कैंसल आउट, इधर हो जाएगा हमारा angle A plus, sorry angle A minus two R बराबर ये से ये कैंसिल जीरो हो जाएगा। तो टू आर को आप उधर ले जाओ या ए को उधर ले जाओ, तो ये हमारा हो जाएगा माइनस टू आर और ये हमारा प्लस है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ए लिख दो ना डायरेक्ट, एंगल को छोड़ो गोली मारो। ठीक है, तो ए हो जाएगा प्लस है तो इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस माइनस खत्म, आर का वैल्यू अपन को निकल गया कितना, ए बाई टू, तो ये हो गया हमारा आर का वैल्यू। ठीक है, अब हमें आर का वैल्यू नहीं निकालना है, मेरे को तो प्रूफ कुछ और करने हैं। फर्स्ट पेज आते हैं, मेरे को तो प्रूफ ये करने हैं, बट हम लोग ने निकाल लिया आर का वैल्यू। क्या निकाला बाबू, आर का वैल्यू। अब हम लोग किसी भी तरीके से ए का वैल्यू निकाल, सॉरी आई का वैल्यू निकाल लेते हैं। सर आई का वैल्यू कैसे पता चलेगा, यहां से तो नहीं चलेगा, लेकिन आप यहां सही से देखिएगा इसको क्या है, delta M plus delta M बराबर two I minus two R. Okay, आइए इसी को यहां पर मैं लिखता हूं, कलर चेंज कर देता हूं बाबू ताकि आपको अच्छा लगे, ये वाला कलर कर देता हूं पिंक पिंक अच्छा लगेगा। चूंकि अभी अभी हम लोग जाने कि डेल्टा एम बराबर जो हमारा फॉर्मूला होता है वो क्या होता है साथियों, two I minus two R, two I minus two R, two I minus two R. Okay, अब आप सही से यहां पर देखोगे डेल्टा एम रहने दो बाबू। अब यहाँ पर देखो टू आर है ना, टू आर के जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए लिख सकते हैं। इधर देखो ये टू आई रहने दो, यहाँ पर टू आर है ना, टू आर के जगह लिख दो ए, क्या लिख दो बाबू, ए लिख दो। और यहाँ से आप आई का मान निकालो, ये इधर आ जाएगा डेल्टा एम प्लस ए बराबर हो जाएगा टू आई, टू आई, ठीक है। टू को इधर कर दो, डेल्टा एम प्लस ए बटा टू बराबर आई। तो प्यारा बाबू देखो ध्यान से, हमारा कहानी सॉर्ट आउट हो गया। ये मैंने आई निकाल लिया, ये मैंने आर निकाल लिया। हम लोग पढ़ा, हम लोग ने पढ़ा है, नीचे लिख दे रहा हूँ, सारे समझ में आ जाएंगे आपको, बस केवल लिखूंगा मैं। हम लोग को सर पढ़ाए हैं स्नेल के नियम से, स्नेल के नियम से। स्नेल का नियम में हम लोगों को बताया गया है म्यू बराबर साइन आई बटा साइन आर, ठीक है। तो बाबू रे हम लोग अभी अभी आई का मान निकाले बच्चा, आई का मान क्या आया रे, ये आया delta M plus A by two. यहाँ पर लिख दो डेल्टा एम प्लस ए बटा टू, नीचे लिख क्या है साइन are, तो साइन रहने दो बाबू, और आर का वैल्यू हमारा क्या है सर, ए बाई टू, तो यहाँ हो जाएगा मेरा भाई ए बाई टू, ठीक है। तो ये हो गया हमारा समीकरण जो मेरे को प्रूफ करना था। प्यारा बच्चा ये इतना इम्पोर्टेंट है कि मैं शब्दों में इसको बयां नहीं कर सकता हूँ। अब ध्यान से देखिएगा, अगर आप लोगों को सर इतना लंबा कैलकुलेशन याद कैसे रहेगा, तो हम कैसे याद किए हैं सो पहले आपको बता देते हैं, और कैसे कैलकुलेशन करते हैं। मैं अपना जो हमारा सॉल्व करने का टेक्निक है, तरीका है, ये क्या तरीका है जरा उसको आप लोग देख लीजिएगा बाबा, ठीक है। आ जाओ ध्यान से देखो, मैं वर्किंग स्टेप आप लोग को बता दे रहा हूँ, यहाँ पर ही बता दूंगा। चलो बाबू ध्यान से देखना हमारा वर्किंग स्टेप कि हम कैसे इसको करेंगे, कैसे याद करके रखेंगे। तो मेरा जो वर्किंग स्टेप है बच्चे, वर्किंग स्टेप जो है हमारा, कैसे सर आप याद रखते हैं, कैसे इस चीज़ को आसानी से कर लेते हैं। तो बाबू फर्स्ट स्टेप हम लोगों को टारगेट पता होना चाहिए कि ये लाना है। ये लाने से ना मेरे को जैसे ही देखा ना मैं समझ गया कि स्नेल का नियम आएगा, यहाँ पे साइन है, यहाँ पर साइन है, यानी कि यहाँ हंड्रेड परसेंट आई होगा, यहाँ हंड्रेड परसेंट आर होगा। तो आई और आर का वैल्यू अपन को निकालना है, ये मेरा टारगेट हो जाएगा। क्या निकालना है बाबू, आई और आर का वैल्यू हमें निकालना है, ये हमारा मिशन हो गया। ओके, अब करना कैसे है, तो देखो बच्चे पहले तो मेरे को तीन स्टेप करना है। फर्स्ट स्टेप ये वाला त्रिभुज का प्रयोग करेंगे, क्या नाम है इसका, टी क्यू आर। क्या नाम है इसका त्रिभुज का। फर्स्ट स्टेप हम लोग करेगा फर्स्ट स्टेप का काम करेगा त्रिभुज T Q R. Okay, second point हम लोग क्या करेंगे, चतुर्भुज का इस्तेमाल करेंगे और चतुर्भुज का नाम क्या है sir, A Q S R. ध्यान से देखना है, A Q S R second point करना है। और थर्ड पॉइंट क्या करना है प्यारे बच्चे, थर्ड पॉइंट करना है मेरे को बाबू ये वाला त्रिभुज का काम, क्यू एस आर या आर क्यू एस, कुछ भी करो, ठीक है। त्रिभुज हाँ बच्चे, त्रिभुज एस क्यू आर। ये तीन स्टेप करने के बाद कैसे भी करके अपन को निकाल लेना है किसका वैल्यू, आई और आर का वैल्यू। आई आर का वैल्यू जैसे निकल जाएगा स्नेल का नियम में रख देना है। तो ये आपका पेपर में क्वेश्चन आने वाला है। आप इसको अगर बढ़िया से चाहते हैं कि मेरा पाँच नंबर फिक्स हो जाए, आप इसको घर पे स्टेप को फॉलो करिए दो या तीन बार। एक मिनट, अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा बाबू कि प्रिज्म से, प्रिज्म के पदार्थ के लिए अपवर्तनांक का व्यंजक ज्ञात करें, तो आपको इतना ही करना है जितना मैंने बताया, अभी बताया। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर दे, अगर क्वेश्चन पूछ दे बाबू पतले प्रिज्म के लिए, पतले प्रिज्म के लिए, पतले प्रिज्म के लिए विचलन कोण की गणना करें, विचलन कोण की गणना करें, की गणना करें, तब मेरा भाई करना क्या है सो देखो आप लोग, ठीक है। तब करना क्या है वो आप लोगों को देखना है। ये अगर क्वेश्चन पूछेगा तब क्या करेंगे सर, तो इतना तक तो काम करना ही करना है, इतना तक आपको स्टेप करना ही करना है। इसके बाद चार पांच लाइन हमारा बढ़ जाएगा। क्या बढ़ेगा सर, इधर देखो ध्यान से, हम लोग का दो तीन स्टेप बढ़ जाएगा। इसके बाद आते हैं सॉल्व करते हैं, इधर देखिएगा तो लिख देंगे पतले प्रिज्म के लिए, पतले प्रिज्म के लिए जब हमारा प्रिज्म पतला होगा तब देखो बच्चे क्या होगा, साइन ये जो हमारा आया है डेल्टा एम प्लस ए बटा टू, ये लगभग किसके बराबर हो जाएगा पता है, ये हो जाएगा हमारा डेल्टा एम प्लस ए बटा टू के बराबर हो जाएगा। साथ ही साथ नीचे वाला जो एंगल आया था हमारा, नीचे वाला जो हमारा एंगल आया था साइन ए बाई टू, ये भी हो जाएगा पता है किसके बराबर, ये हो जाएगा प्यारे साथियों ए के बराबर, ठीक है। तो ये हमारा दो चीज आपको याद रखना है, ये इसके बराबर हो जाएगा और ये इसके बराबर हो जाएगा। अभी अभी हमारा म्यू का जो फार्मूला आया है प्यारे बाबू, वो यही आया है sine delta M plus A बटा टू by sine A by two, ठीक है। तो अब अपन क्या करेगा मेरा भाई, ऊपर वाले के जगह ये वाला रख देगा delta M plus A by two, okay, नीचे वाले के जगह रख देगा ए बाई टू, टू से टू शट आउट। अब देखो बच्चे यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, रेड कर दे रहा हूँ इसको, ए इधर आ जाएगा तो हो जाएगा म्यू इंटू ए बराबर क्या बचेगा ऊपर, ऊपर बचेगा हमारा delta M plus A, A को इधर भेज दीजिए तो ये हो जाएगा mu A mu A minus A बराबर डेल्टा एम। ये दोनों से कॉमन हमारा है वन, सॉरी ए, तो अगर ए कॉमन लेंगे तो अंदर बच जाएगा mu minus one, mu minus one बराबर डेल्टा एम। तो प्यारे बच्चे डेल्टा एम बराबर जो है मेरा भाई वो बचेगा mu minus one into A. और ये इतना काम आप लोग को करना पड़ेगा जब हमारा क्वेश्चन ये पूछेगा, ठीक है। तो ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आप 2025 में 12वीं का पेपर दे रहे हैं, अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चन, कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो रहा है, क्योंकि डेरिवेशन में मैंने देखा है अक्सर बच्चों को प्रॉब्लम होती है, तो जो भी प्रॉब्लम होती है हमारा एक नंबर चल रहा होगा, उसका स्क्रीनशॉट करके क्वेश्चन का या फोटो खींच के मेरे को व्हाट्सएप पर करें। जैसे मेरे को टाइम निकलेगा मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगा। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि इसमें आपको आज का सेशन जो है वो कैसा लगा। इससे क्या होगा कि मैं थोड़ा सा मोटिवेट होता हूँ और हम प्रेरित होऊंगा आपका वीडियो बनाने के लिए। बाकी धन्यवाद, जय हिंद।